दुर्ग जिले में लगभग 12 घंटों से लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त होने के साथ ही लोगों के घरों में घुटनों तक पानी भर गया है। वहीं शहर के मध्य स्थित कोतवाली थाना भी इससे अछूता नहीं रहा।
छत्तीसगढ़ के कई इलाकों में झमाझम बारिश जारी है तो वहीं दुर्ग संभाग में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है। दुर्ग ज़िले में करीब 12 घंटे से लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश ने आम जनजीवन को खासा प्रभावित कर रखा है तो वहीं नगर निगम दुर्ग के ड्रेनेज सिस्टम के सारे दावों को खोखला साबित करता नज़र आ रहा है। लोगों के घरों में घुटनों तक पानी भर चुका है। जनता जहाँ बेहाल है तो निगम के मेयर और अधिकारियों में सिर्फ़ बैठकों का दौर चलता दिखाई पड़ रहा है। बारिश की समस्या से निपटारा कैसे किया जाए, इस पर कोई विचार नहीं कर रहा। शहर के कई वार्डों में घुटने तक पानी भर आया है। निचली बस्ती में रहने वाले लोग तो अपने जीवन की जंग बारिश के पानी से लड़ते दिखाई पड़ रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों का घर से निकलना भी दूभर हो गया है। शहर के विभिन्न वार्डों में 25 से ज़्यादा वार्ड हैं, जहां की हालत तो बद से बदतर है। घरों में घुटनों तक पानी भर चुका है और वहीं शहर के बीचों बीच स्थित सिटी कोतवाली थाने में भी देर रात पानी भर गया, जिस जिससे पुलिसकर्मी पानी निकालते हुए नज़र आए। बहरहाल मानसून के पहले हर बार नगर निगम इससे निपटने पुख्ता तैयारियाँ की बात तो करता है, लेकिन उसके सारे दावे धरे के धरे रह जाते हैं और आम जनजीवन ऐसे ही अस्त व्यस्त होता जाता है। तो वहीं लोग भारी बारिश से परेशान भी होते दिखाई पड़ते हैं, क्योंकि उनके घरों में पानी घुस जाता है। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।